Hello friends, welcome back to my channel lochan hind Kashyap study point. आज के video में मैं आपको rule of VBODMAS बताने वाली हूँ। तो पिछली video में मैंने आपको fraction की word problem बताई थी और आज हम शुरू करेंगे VBODMAS के नियम। तो अगर आपसे कोई पूछे थ्री प्लस थ्री कितना होगा, तो आप बता दोगे सिक्स होगा। टू मल्टीप्लाई टू कितना होगा, आप बता दोगे फोर होगा। फोर माइनस टू कितना होगा, आप बता दोगे four minus two equals to two हो जाएगा। अगर आपको ये सारे साइन एक साथ दे दिए जाए तो आप कैसे सॉल्व करोगे, जैसे इस सम में दिए गए हैं। अब इसमें जो है सारे साइन जो है एक मिक्स करके दे दिए हैं, तो आपको ये कंफ्यूजन हो रही होगी कि इसमें सबसे पहले साइन हम कौन सा सॉल्व करें। तो आप अगर ऐसे कर दोगे थर्टी प्लस ट्वेंटी फोर कर दोगे, फिर डिवाइड कर दोगे, फिर माइनस कर दोगे, फिर मल्टीप्लाई कर दोगे, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो इसके लिए होता है VBODMAS का रूल, जिसके अकॉर्डिंग आप ऐसे सम सॉल्व कर लोगे। तो video का एंड तक जरूर देखना और मैं आपको ये सम्स इजी इजी तरीके से बताऊंगी ताकि आप इन्हें इजीली कर पाओगे। तो अब मैं आपको बताऊंगी VBODMAS का रूल। तो we for होता है विनेकुलम, विनेकुलम ब्रैकेट, जिसको हम बार ब्रैकेट भी बोलते हैं, और इसका साइन होता है ये। तो अब ये जो है संख्याओं के ऊपर लगा होता है और सबसे पहले हमें विनेकुलम ब्रैकेट को यानी कि बार ब्रैकेट को ही सॉल्व करना होता है। फिर आता है B, B for, B for होता है ब्रैकेट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं कोष्ठक। ब्रैकेट तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है स्मॉल ब्रैकेट, फिर होता है कर्ली ब्रैकेट, फिर होता है स्क्वायर ब्रैकेट। तो इस ये होता है स्मॉल ब्रैकेट, इसे हम मिडल ब्रैकेट भी बोलते हैं और कर्ली ब्रैकेट भी बोलते हैं, और इसको हम बोलते हैं लार्ज ब्रैकेट और स्क्वायर ब्रैकेट। तो ब्रैकेट में सबसे पहले सॉल्व होता है स्मॉल ब्रैकेट, फिर सॉल्व होता है मिडल ब्रैकेट, फिर सॉल्व होता है स्क्वायर ब्रैकेट। तो विनेकुलम के बाद सॉल्व होता है ब्रैकेट, फिर होता है ऑफ, ऑफ को हम हिंदी में कहते हैं का, तो ब्रैकेट के बाद सॉल्व होता है ऑफ। फिर आता है D, D for division, division इसका साइन होता है ऐसे। तो ऑफ के बाद सॉल्व होता है डिवीजन। फिर मल्टीप्लिकेशन, एम फॉर मल्टीप्लिकेशन, जिसका साइन होता है ऐसे, और डिवीजन के बाद सॉल्व होता है मल्टीप्लिकेशन। फिर आता है ए, ए फॉर एडिशन, जिसका साइन इस ऐसे होता है। एस फोर होता है subtraction, जिसका साइन होता है ऐसे। तो एडिशन के बाद सॉल्व होता है subtraction. तो मैं आपको इस video में विनाकुलम ब्रैकेट और ऑफ के सम्स नहीं बता रही हूँ। इस video में मैं आपको डी मास के सम्स बताऊंगी, तो मैं आपको बस इतना ही बताऊंगी। नेक्स्ट video में मैं आपको विनाकुलम ब्रैकेट और ऑफ के सम्स भी बताऊंगी, इसलिए नेक्स्ट video को देखना मिस मत करना। तो हमारा सम है thirty plus twenty four divide by six minus two multiply six. तो सबसे पहले मैं आपको विनाकुलम ब्रैकेट और ऑफ नहीं बता रही हूँ इस video में। तो डी मास में सबसे पहले डी आता है, डी से डिवीजन, तो हम पहले डी सॉल्व करेंगे, यानी कि twenty four divide by six. तो थर्टी और प्लस ऐसे उतार लेंगे। सिक्स के टेबल में ट्वेंटी फोर कितनी बार में आता है, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर, तो फोर बार में आता है। फिर हम यहाँ पे माइनस टू मल्टीप्लाई सिक्स, फिर हमारा डी यानी कि डिवाइड सॉल्व हो गया है। अब हम सॉल्व करेंगे एम, एम फॉर मल्टीप्लिकेशन, तो हम सॉल्व करेंगे इसको। तो यहाँ पे लिखेंगे thirty plus four minus two six twelve. अब मल्टीप्लिकेशन में सॉल्व हो गया। अब हम सॉल्व करेंगे ए फॉर एडिशन, तो इसको हम सॉल्व करेंगे। तो thirty plus four equals to thirty four minus twelve. अब एडिशन तक हमारा सॉल्व हो गया है। अब हम सॉल्व करेंगे एस, एस फॉर subtraction. तो thirty four minus twelve equals to twenty two, तो ट्वेंटी टू हमारा आंसर है। तो नेक्स्ट है हमारा twenty one minus twelve divide by three multiply two. तो अब सबसे पहले क्या सॉल्व होगा, डी फॉर डिवाइड, तो हम इसे सॉल्व करेंगे। तो ट्वेंटी वन माइनस थ्री के टेबल में ट्वेल्व कितनी बार में आता है, थ्री फोर जो ट्वेल्व, तो यहाँ पे फोर आ जाएगा मल्टीप्लाई टू। फिर सॉल्व होगा एम, एम फॉर मल्टीप्लिकेशन, तो ट्वेंटी वन ये सॉल्व होगा हमारा, तो ट्वेंटी वन माइनस फोर टू जा एट। अब इसमें ए, ए फॉर एडिशन, अब इसमें कोई एडिशन का सम है ही नहीं, तो हम सॉल्व करेंगे। तो हम यहाँ पर एस है यानी कि subtraction है, तो हम एस सॉल्व करेंगे। Twenty one minus eight equals to thirteen, तो ये हमारा आंसर है। video पसंद आती है तो video को लाइक करना एंड मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करना, उस रेड वाले सब्सक्राइब बटन को ग्रे कर देना एंड मेरी video को अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, अपने सिबलिंग्स को शेयर करना ताकि आपकी तरह वो भी बोडमास सीख सकें। And thank you for watching this video. Bye guys. Please मेरे चैनल को subscribe कर देना प्लीज़। Bye guys.